नमस्कार दर्शकों, मैं हूं देविशी। एक बार फिर आप लोग के लिए लेकर आई हूं चंदा मामा की खूबसूरत कहानी, जिसका नाम है मिटटी का सोना। यह January 1970 संस्करण से ली गई है। एक गांव में एक किसान था, उसका एक लड़का था। जब वह छोटा बालक था तभी उसकी माँ मर गई। कुछ दिन बीत गए, वह किसान भी बीमार पड़ गया। उसको लगा कि उसकी मौत निकट आई है। उसने अपने लड़के को पास बुलाया और कहा, बेटा, मैं गरीब हूँ, इसलिए मैं तुमको ज़मीन जायदाद दे नहीं सकता हूँ, लेकिन मैं तुमको आशीर्वाद देता हूँ कि तुम मिट्टी को भी हाथ में लोगे तो वह सोना बन जाए। अपने पिता के मरने के बाद लड़के ने बड़ी भक्ति के साथ अपने माँ बाप का स्मरण किया और बड़ी मेहनत के साथ काम करने लगा। उसकी मेहनत की वजह से उसे इतने रुपए मिले कि उसने अंगूर का एक बगीचा खरीदा। सब बगीचों से ज़्यादा उसके बगीचे में अंगूर लगे। कुछ समय बाद उसने और भी कई फलों के बगीचे खरीदे, मछली पकड़ने वाली नाव भी खरीदी, तेल के कोल्हू चलाए। तेल और मछलियों के व्यापार में उसे खूब फायदा होने लगा। जल्द ही वह उस शहर के बड़े अमीरों में से एक अमीर बन गया। वह जो भी काम करता उसे फ़ायदा ही फ़ायदा होता। अब वह ऐशो आराम की ज़िंदगी बिताने लगा। राजमहल जैसे महल में दिन बिताते हुए उसने एक अमीर लड़की से शादी की। उसके दिन मज़े से कटने लगे। एक दिन उसे अपनी किस्मत पर संदेह पैदा हुआ। उसने अपने दोस्त से कहा, दोस्त, मेरी ताकत के बाहर की किस्मत मुझे प्राप्त हुई है, इसलिए मुझे न मालूम क्यों डर लगता है। मुझे इतनी आसानी से जो संपत्ति मिल गई है वह उतनी ही सरलता से जा भी सकती है। लक्ष्मी देवी का मुझ पर क्रोध पैदा हो सकता है। उनको संतुष्ट करने के लिए मैं कोई ऐसा काम करना चाहता हूँ जिससे मेरा नुकसान हो जाए। ऐसा कोई उपाय बताओ जिससे मुझे ज़रूर ही नुकसान हो जाए। उस युवक के दोस्त ने सोचते हुए पूछा, खजूर कहाँ मिलते हैं? कायरो से आते हैं ना? युवक ने जवाब दिया। फिर क्या, यहाँ पर जो खजूर मिलता है उसे ज़्यादा से ज़्यादा दाम देकर खरीदो। उसे ऊँटों पर कायरो ले जाकर वहाँ पर कम से कम दाम में बेच दो, तुमको ज़रूर नुकसान होगा। दोस्त ने सलाह दी। ये सलाह उस युवक को बड़ी अच्छी लगी। उसने दूसरे शहर के व्यापारियों के पास जो कुछ खजूर था सब खरीद लिया। दाम भी अधिक लगाया था। उसके बाद उसने कुछ ऊँटों को किराए पर लिया। खजूर के झाओं को उन पर लदवा कर कायरो के लिए रवाना हुआ। कई दिन तक उसने रेगिस्तान में यात्रा की। पिरामिडों के प्रदेश में पहुंचने पर वह आश्चर्यचकित हो गया। उसी वक्त इजिप्ट देश का राजा एक सफ़ेद घोड़े पर सवार हो उधर से आ निकला। उसके बाद उसका परिवार और कई सिपाही भी थे। सभी सिपाहियों के हाथों में छलनियाँ थीं। युवक ने राजा को देखते ही नमस्कार किया और बड़ी अदब के साथ पूछा, सरकार, सिपाही सब अपने हाथों में छलनियाँ लेकर क्यों आए हैं?
इस पर राजा ने जवाब दिया, क्या बताऊं, आज सुबह मैं इस और घोड़े पर सैर करने निकला। उस वक्त मेरे हाथ की एक अंगूठी बालू में कहीं गिर गई, जो शादी के समय की थी। वह अंगूठी मेरे लिए प्राणों के समान है। वह मुझे जब तक न मिलेगी तब तक मैं इस बालू को छलनियों से छलवाता ही जाऊंगा। इसके बाद राजा ने उस युवक से पूछा, तुम कायरो किस काम से जा रहे हो? कायरो में खजूर बेचने जा रहा हूँ, युवक ने ऊँटों पर के झावे दिखाते हुए कहा। राजा ने अचरज में आकर कहा, कायरो में खजूर बेचोगे? पास के खजूर के पेड़ों को एक बार देखो तो इनमें खजूर कैसे लगे हुए हैं। एक पेड़ का खजूर तोड़ने में एक दिन से ज़्यादा समय लगता है। तुम अपना माल कायरो ले जाओगे तो एक झाव के लिए एक सिक्का तक न मिलेगा, तुम्हारा बड़ा नुकसान होगा। राजा के अनुचर और सिपाही भी हंस पड़े। युवक ने अपने दृढ़ निर्णय की सूचना देते हुए कहा, आप कहते हैं कि मेरा नुकसान होगा, मगर मेरा डर यह है कि मेरा नुकसान नहीं होगा। मेरे पिताजी ने मरते दम यह आशीर्वाद दिया है कि तुम मिट्टी भी छुओगे तो वह सोना बन जाएगी। यह शब्द कहते हुए युवक ने झुककर मुट्ठी भर बालू लिया। उसने मुट्ठी खोली तो बालू खिसक गई और सोने की अंगूठी बची रही। राजा आश्चर्य से चिल्ला पड़ा, ये मेरी खोई हुई अंगूठी है, ये मेरी खोई हुई अंगूठी है। राजा ने युवक की किस्मत की बड़ी तारीफ की और बड़ी आसानी से अपनी अंगूठी ढूंढ देने के कारण उसे कई कीमती उपहार देकर वापस भेजा। युवक नुकसान की खोज में गया था, पर और फायदे के साथ घर लौट आया। तो इसी के साथ हमारी ये कहानी समाप्त होती है। अगली बार फिर एक और दिलचस्प कहानी के साथ हाजिर होंगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार, धन्यवाद।